क्या आप भी अपने वर्डप्रेस वेबसाइट पे स्लाइडिंग यूज करना चाह रहे हैं तो ए वीडियो आपके लिए है जी हाँ मेरा नाम प्रीती वर्मा है और मैं डिजिटल स्रोत की रचेता हूँ मैं एक वेबड़ापर हूँ आज मैं आपको बताऊंगी कि वेबसाइट पे वर्डप्रेस पे अलिमेंटर से स्लाइडिंग कैसे लगाते हैं और उसे किस स्टेप में यूज करते हैं तो इस वीडियो के आंध तक बने रहिएगा ताकि जो भी मैं यूज करूँ उसे आप भी यूज करके आप अपना स्ला स्टेभर्ण है यहां से यहनी कि आपको साइड में अब आगा हटा व्यूज करा अगर बना हुआ है यह फिर आपको बनाना है वेबसाइड तो वЭ उस अभी कुछ बिले और भी वी वीडियो है वहां आप दे सकते हैं आपका विबसेट बनाना है तो यहां पर सबसे पहले हम plugin में चलते हैं, plugin में चलके यहां पर एक add new plugin करते हैं, अगर आप पूरी website बनाना चाहते हैं या बनवाना चाहते हैं, तो नीचे लिंक है, उसे click कीजिए और वहां से आप कर सकते हैं, यहां पर एक plugin लेंगे जिसका नाम है, Sina, यहां है Sina Extension for Elemental, Slider, Gallery, Form Model, Data Table, इसे इंस्टॉल कर लेंगे सबसे पहले, यहां पर एक्टिवेट हो गया है, इसे हम जैसे है वाइसे ही रहने देंगे, इसमें कोई भी हम changes नहीं करेंगे, अभी क्या करते हैं, यहां template में जाते हैं, और template में जाके add new template करते हैं, यहां section में, यहां section select करेंगे, यहां slider, one select कर लेंगे, यहां create करेंगे, अभी यहां से क्या करते हैं, हम एक ब्लॉक लेते हैं, अभी paid block है, यहां पर एक free block है, तो इसे import कर लेते हैं, अभी करेंगे इसे, save the template कर लेंगे, यहां पर, one कर लेंगे, अभी इसका हम change कर लेते हैं थोड़ा, ताकि दूसरा भी ले सकते हैं, लेकिन मैं अभी दूसरा ले नहीं रही हूं, मैं इसी को change कर ले रही हूं, यहां से button change कर ली, यहां typography change का color change कर लेती हूं, आप यहां कोई भी color कर सकते हैं, यहां थोड़ा सटीब कर लेती हूं, और यह size में बड़ा है, तो इसे हम, छोटा भी कर सकते हैं, और बड़ा भी रहने देते हैं, फिर इसे हम save कर लेंगे, और इसे, फिर फूप कर लेते हैं, अभी चलिए, अभी फिर से हम, डैस्बोट पर चलते हैं, यहां पर पेजेज पर चलेंगे, पेजेज पर चलने के बाद एक मैं पेज ले लेती हूं, जैसे की चलिए, कॉंटेंट का पेज ले ली हूं, यहां पिम्यव को बताती है. यहां पर एक सेक्षन लेंगे और सेक्षन लेने के बाद यहां एलिमेंटर में आएंगे और एलिमेंटर में आने के बाद नीचे आएंगे जब तो यहां पर आप देखिएगा ओल्रेडी सीडी जो हम प्लगिन इंस्टॉल किये थे उसका विजेज कुछ आ गया है तो यहां से हम कॉंटेंट स्लाइडर ले लेंगे अभी यह कॉंटेंट स्लाइडर ले लिए यह तीन स्लाइडिंग है इसे हम यहां पर देखिए तीन हैं इसे एक कर लेते हैं और यहां पर डॉट आ रहा है तो इस डॉट को भी हम आफ कर देते हैं आफ करने के बाद फिर से हम स्लाइडर में जा देंगे और इसे डिलीट कर देंगे यहां से एड आइटम करेंगे और यहां आप देखिए यूज सेव टेंपलेट इसे हम आउन करेंगे तो यहां पर चूज दा टेंपलेट आएगा यहां पी वन और फिर इसे बंद कर देते हैं फिर दूसरा लेंगे दूसरा को भी फिर यहां आउन कर लेंगे और यहां पर पी टू करके आ जाएगा अभी अमें क्या करना है इसे स्लाइडर सेटिंग में यहां पर सेट इस्टाइल में जाना है और इस्टाइल में जाके इसका हाइट आप बढ़ा दीजिए यहां से आप अपने एक का हाइट आपकी दिएगा तो सभी का हाइट बढ़ाबर हो जाएगा अभी क्या करते हैं कि यहां से और इसे फुल ब्रीथ कर देते हैं कि फुल ब्रीथ करने के बाद इसे अभी आप इसमें जितना भी स्लाइडिंग चाह रहे हैं आप लगा सकते हैं मैं दो लगाई हूं क्योंकि मैं दिखाने के लिए लगाई हूं जब हमें जरूरत होता है तो इसमें हम दो चार छे भी लगा सकते हैं आपने देखा कि किस तरह से हम स्लाइडर यूज कर सकते हैं ताकि हम अपने इमेजेज लोड नहीं करना पड़ेगा और इमेजेज लोड करने से क्या होता है कि हमारे वेबसाइड का स्पीड कम होता है तो आप भी अपने वेबसाइट पे इस तरह का स्लाइड यूज कीजिए और अपने वेबसाइट को लोडिंग से बचाईए तो वेबसाइट से जुड़ी हुई और भी जानकारी में लेकर आती हूं और आती रहूंगी अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब क कैसा लगा लाइक किजिए और सेयर किजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ताकि जो लोग इसे नहीं जानते हैं वह भी इसे जान सके और इसका यूज कर सके तो मिलती हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए थैंक यू